हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। kendriya vidyal में अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप सभी तमाम अभ्यर्थियों के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी निकल कर आ रही है। जहाँ दोस्तों, kendriya vidyal में शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी है। आप सभी अभ्यर्थी जो है वॉक इन इंटरव्यू में जाकर इंटरव्यू देकर आप जो है शिक्षक बन सकते हैं। इस वीडियो में पूरी अपडेट आप सभी अभ्यर्थियों को बताई जाएगी कि किन किन पदों के लिए इंटरव्यू कंडक्ट होने जा रही है, कब कंडक्ट होगी, पूरी अपडेट आप सभी अभ्यर्थियों को बताई जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप अपने लोकेशन के kendriya vidyal की जो kendriya vidyal में शिक्षकों की जो बहाली है उसकी अपडेट आप पाना चाहते हैं, सबसे पहले आप उसकी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। साथ में अगर आप लोग अपने चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हो सके तो अपने दोस्तों में से शेयर भी कर दे। तो दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि kendriya vidyal Jawahar Nagar Sitamarhi में जो है बहाली निकली हुई है। वैकेंसी जो है टीचर्स की है, जो कि कंट्रेक्चुअल यानी कि पार्ट टाइम टीचरों की भर्ती की जा रही है। सेशन 21-22 सेशन के लिए होगा और इसकी जो इंटरव्यू डेट रखी गई है kendriya vidyal की वो है 4 मार्च 2021 को सुबह के 9 बजे आपकी इंटरव्यू होगी सीतामढ़ी जवाहर नगर kendriya vidyal में। तो आप सभी जो हैं इच्छुक अभ्यर्थी जाकर अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। सारी अपडेट इस वीडियो में आप सभी अभ्यर्थी को बताई जा रही है। तो दोस्तों देख सकते हैं पीजीटी में मैथ की सीट जो है वैकेंट है और पीजीटी में इंग्लिश का सीट जो है वैकेंट है। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है, आपका पीजी जो होना चाहिए मैथ से होना चाहिए और बीएड आप क्वालिफाई हैं, अगर आप बीएड किए हुए हैं तब जाकर आप जो है जा सकते हैं इंटरव्यू देने। साथ में पीजीटी अगर आप इंग्लिश से हैं यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट इंग्लिश सब्जेक्ट से हैं तो आप जो है इंटरव्यू देने जा सकते हैं। वहीं पे पीजीटी कंप्यूटर साइंस के अभ्यर्थी जो लोग बीई किए हुए हैं, बीटेक किए हुए हैं, तो आप सभी अभ्यर्थी जो है इंटरव्यू देने जा सकते हैं। अंग्रेजी और हिंदी बोलने अच्छी तरह से आनी चाहिए। वहीं पे टीजीटी की हम बात करें तो टीजीटी में अंग्रेजी, हिंदी, साइंस और मैथ की जो सीट है वो वैकेंट है। आप सभी इच्छुक अभ्यर्थी जो है जाकर इंटरव्यू देकर शिक्षक बन सकते हैं। वेतन की हम बात करें तो यहाँ पर वेतन जो है प्राइमरी में जो वेतन मिलता है इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलता है और टीजीटी पीजीटी के लिए पच्चीस हज़ार से लेकर सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये तक वेतन जो है इसमें अच्छा खासा वेतन जो है मिलता है। तो आप अगर इच्छुक है तो यहाँ पे शिक्षक बन सकते हैं। साथ में अगर आप आसपास के kendriya vidyal की जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जो बहाली निकल रही है उसकी जानकारी अगर आप पाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। जैसे ही वैकेंसी की अपडेट आती है आप सभी अभ्यर्थियों को वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आप अपने कमेंट जो है लिख दीजिए। साथ में आप लोग जो है अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही वैकेंसी आएगी वीडियो के माध्यम से आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को आप घंटी दबा के रखें ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले मिल सके। तो आप जो है इन विषयों के साथ साथ बीएड अगर आप कंप्लीट है, मतलब बीएड कर चुके हैं, साथ में पेपर टू सीटेट अगर पास है तभी आप जा सकते हैं। यानी कि मैथ, हिंदी, साइंस और इंग्लिश की से जो आपका ऑनर्स होना चाहिए, साथ में बीएड आपका क्लियर होना चाहिए, साथ में पेपर टू सीटेट अगर आप क्लियर है तभी जाकर आप इंटरव्यू देने जा सकते हैं। साथ में कंप्यूटर का भी ज्ञान आपको होना चाहिए। वहीं पे पीआरटी की हम बात करें तो पीआरटी के लिए इंटर पास अभ्यर्थी जो है जा सकते हैं। साथ में आपका डीएलएड क्लियर होना चाहिए या आपका बीएड क्लियर है तो ही आप जा सकते हैं। और पेपर वन आपका सीटेट क्लियर होना चाहिए, उसके बाद ही आप जो है जा सकते हैं। डीएलएड किए हुए हैं, बीएड किए हुए हैं या आप बीएलएड किए हुए हैं तो आप जो है इंटरव्यू देने जा सकते हैं प्राइमरी के लिए, प्राइमरी शिक्षक यानी कि कक्षा एक से पाँच के लिए। वहीं पे कंप्यूटर वर्किंग नॉलेज आपका होना चाहिए। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की भी बहाली निकली हुई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन निर्धारित है BE, BTech, BCA, MCA, MSc. अगर आप कंप्यूटर साइंस से हैं तो आप जो हैं इंटरव्यू देने जा सकते हैं। आपका O level, A level clear होना चाहिए डोएक्स से, तभी आप जो है इंटरव्यू दे सकते हैं। नर्स की भी बहाली निकली हुई है, आप सभी अभ्यर्थी देख सकते हैं। Matriculation along with A graded certificate अगर आपके पास है नर्सिंग में तो आप जो है जा सकते हैं। और हिंदी फ्लुएंटली आपको बोलने आना चाहिए, जो कि सभी लोग बोल पाते हैं आराम से। तो अगर आप नर्सिंग से कोर्स करके रखे हुए हैं तो आप इंटरव्यू देने जा सकते हैं। वहीं पे वोकेशनल टीचर, जिसमें गेम आपका होगा, स्पोर्ट्स कोच के रूप में आपका, आर्ट्स क्राफ्ट कोच के रूप में आपकी जो है बहाली होगी। इसके लिए बीपीएड क्लियर होना चाहिए। साथ में आर्ट और क्राफ्टिंग में फाइव इयर्स का जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए, रिकॉग्नाइज्ड मतलब यूनिवर्सिटी से, और डिप्लोमा आपका क्लियर होना चाहिए, तभी जाकर आप जो है इंटरव्यू देने जा सकते हैं। कंप्यूटर का जो है डिजायरेबल नॉलेज होना चाहिए। वहीं पे काउंसलर की भी जो पद है देख सकते हैं, एम ए, एम एस सी जो साइकोलॉजी से किए हुए हैं, आप सभी अभ्यर्थी जो है जा सकते हैं इंटरव्यू देने। बीएड और एमएड होना चाहिए, तभी जाकर आप जो है इंटरव्यू दे सकते हैं काउंसलर पद के लिए। तो दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि उम्र सीमा की हम बात करें तो उम्र सीमा में देख सकते हैं कि 18 वर्ष से लेकर पैंसठ वर्ष के अभ्यर्थी जो है इसमें इंटरव्यू देने जा सकते हैं, आप अपीयर हो सकते हैं। फॉर्म फिलअप करने की हम बात करें तो ये फॉर्म जो है आपको लेकर जाना होगा। आप जिस पोस्ट के लिए आप इंटरव्यू देने जाने चाह रहे हैं, देना चाहते हैं, तो आप उसका नाम यहाँ पे मेंशन करेंगे, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आप मेंशन करेंगे और उसके बाद कैंडिडेट नेम कैपिटल में आप जो है इसको भरेंगे, first name, second name, middle name और लास्ट नेम आप जो है भरेंगे और उसके बाद फादर्स या हस्बैंड नेम जो है यहाँ पर आप टिक करेंगे, जो भी है आप वो टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर नेम जो है मेंशन करना है ब्लॉक लेटर में, यानी कि कैपिटल लेटर में आपको भरना है। डेट ऑफ बर्थ इसमें फिल करना है, इसमें डे, मंथ और ईयर के साथ आप मेल हैं या फीमेल है, जेंडर को आपको सिलेक्ट करना है। और 31 मार्च 2021 के अनुसार आपकी जो आयु बनती है उसको मेंशन करना है ईयर, मंथ और डेज में। ईयर, मंथ, डेज कैसे निकाला जाता है, कैसे काउंट किया जाता है, नेक्स्ट वीडियो में आप सभी अभ्यर्थी को बताई जाएगी किस तरह से एज निकाली जाती है। डेट का जो एड्रेस है इसमें भरना है, अपना नाम, फादर्स नेम और टोटल एड्रेस भरना है, सिटी और पिन कोड आप भरेंगे और अपना एक फोटोग्राफ इसमें चिपकाएंगे, फोटो चिपकाना है। और उसके बाद एकेडमिक क्वालिफिकेशन जो है आप इसमें भरेंगे, matric, inter, BA, BEd, CTET जो भी आप पास किए हुए हैं उसको आप मेंशन करेंगे। Passing year, maximum marks, obtain marks, percentage लिखेंगे, सब्जेक्ट का नाम, कोर्स ड्यूरेशन लिखेंगे और बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम जो है आप इसमें मेंशन करेंगे। उसके बाद आप सभी देख सकते हैं, are you able to use ICT computer, मतलब कंप्यूटर आपको चलाने आता है या ना, तो आप यहाँ पे एस आप लिखेंगे अगर आपको आता है तो। उसके बाद यहाँ पर है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों बोलने में आप समर्थ हैं तो यस यहाँ पर लिखेंगे, अन्यथा नो आप लिख सकते हैं। वहीं पे सीटेट क्वालिफाई हैं तो आप यहाँ पर यस लिखेंगे, नहीं है तो आप नो लिखेंगे। अगर नो लिखते हैं तो आपकी इंटरव्यू नहीं होगी, आपको उसी समय बैक कर दिया जाएगा। वहीं पे प्रोफेशनल डिग्री की हम बात करें तो जेबीटी और या डीएलएड किए हुए हैं, डीएड किए हुए हैं, बीएड किए हुए हैं, बी बीटेक किए हुए हैं, उसकी जो है इन्फॉर्मेशन है इसमें आपको भरना है। Passing year, maximum marks, obtain marks, percentage और आपका जो सब्जेक्ट है, जिस जो सब्जेक्ट पढ़े हैं उसको लिखना है, कोर्स ड्यूरेशन और बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम इसमें मेंशन करना है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, कहीं पे आप पढ़ा रहे हैं तो आप उसका सर्टिफिकेट लेकर जा सकते हैं, उसको आप मेंशन कर सकते हैं कि हम यहाँ पे पढ़ा रहे थे, इतने दिनों में पढ़ा रहे थे, वो सारी जो इन्फॉर्मेशन है आप इसमें मेंशन कर सकते हैं। अदर कोई आपका जो एक्सपीरियंस है उसको आप भर सकते हैं। उसके बाद आपको जो है प्लेस, डेट और कॉन्टैक्ट नंबर भरना है, साइन करना है, पूरा अपना नाम इसमें लिख देना है। इस तरह से आप जो है इस फॉर्म को फिलअप करके लेकर जाएंगे इंटरव्यू देने। साथ में इन सारे पदों के लिए वैकेंसी जो है निकली हुई है kendriya vidyal में, जो कि कंट्रेक्चुअल बेस पर यानी कि पार्ट टाइम जॉब के लिए निकली हुई है। तो इसकी इंटरव्यू डेट जो है 4 मार्च 2021 को है जवाहर नगर सीतामढ़ी में। तो आप जो है इंटरव्यू देने जा सकते हैं। अपने लोकेशन के हिसाब से आसपास के kendriya vidyal की वैकेंसी के बारे में अपडेट पाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। जैसे ही उसकी अपडेट आएगी वैसे ही आपके लिए वीडियो अवेलेबल होगा। इसके लिए करना क्या होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ आप सभी तक पहुँच सके। तो ये है अपडेट। आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, हो सके तो अपने दोस्तों में से शेयर भी कर दें। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।